नमस्कार दोस्तों, स्वागत है अपनी YouTube channel top trending GK में। दोस्तों ये वीडियो आने वाले किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि यहाँ पर अपन कवर करने वाले हैं भारत के प्रमुख आयोग यानी कमीशन है, ऑर्गेनाइजेशन है, बोर्ड और institute है, जहाँ से एग्जाम में अक्सर सवाल आते हैं कि इनकी स्थापना कब हुई है, हेडक्वार्टर कहाँ पर है, या फिर आपको स्टेटमेंट दिए रहते हैं तो उद्देश्य से भी सवाल आ जाते हैं। वर्तमान में अध्यक्ष और अन्य भी इनसे जुड़े हुए कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट कवर करने वाले। वीडियो थोड़ा लंबा हो जाएगा क्योंकि ये सभी कवर करने में समय लगने वाला है और इस प्रकार कंटेंट बनाने में बहुत ज़्यादा मेहनत लगी है, तो इस बात पर लाइक करते हुए वीडियो को कंटिन्यू करना और जो भी कैंडिडेट चैनल पर न्यू है चैनल को सब्सक्राइब कर देना। इसकी PDF फाइल के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे टेलीग्राम चैनल की लिंक मिल जाएगी। लिंक से टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करने के बाद वहां पर और भी इस प्रकार से इंपॉर्टेंट टॉपिक की आपको PDF फाइल अवेलेबल हो जाएगी। तो ये सभी टॉप 66 है भारत के प्रमुख आयोग देखने वाले हैं। इससे पहले एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन का अलग से वीडियो बनाया हुआ है, वो भी आप देख सकते हो, लेकिन इनमें स्पेशली भारत के देखेंगे जिनकी स्थापना कब हुई है, संगठन जो हेडक्वार्टर कहाँ पर है, या फिर उनके वर्तमान में कौन Chairman है, डायरेक्टर कौन है, ये सभी कवर करने वाले हैं। वीडियो कंटिन्यू करें उससे पहले मैं आपको बता दूं, आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी करते हो, अपनी तैयारी को परखने के लिए कॉन्फिडेंस लेवल हो गया, टाइम मैनेजमेंट हो गया, इन सभी के लिए स्मार्ट वर्क के तौर पर आपको मॉक टेस्ट लगाना बहुत ज़्यादा जरूरी हो जाता है। टेस्ट बुक मॉक टेस्ट के लिए इसलिए बेहतरीन प्लेटफॉर्म है क्योंकि यहाँ पर आप सारे एग्जाम्स के मॉक टेस्ट एक ही पास के अंतर्गत लगा सकते हो। अभी यहाँ पर यदि आप TTG के कूपन कोड यूज़ करते हो तो इस कूपन कोड से आपको एक्स्ट्रा चालीस रुपये का डिस्काउंट मिल जाएगा। इस अपॉर्चुनिटी का लाभ उठाने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगी, वहाँ से ये आप TTG के कूपन कोड यूज़ करते हुए टेस्ट बुक या फिर आप ऐप से भी ये मॉक टेस्ट खरीद सकते हो, जहां पर एग्जाम में जो आपको इंटरफेस और डैशबोर्ड देखने को मिलता है सेम उसी प्रकार से आप पैटर्न से प्रैक्टिस कर सकते हो। यानी सारे एग्जाम जैसे कि आप एसएससी, रेलवे, बैंकिंग, डिफेंस या फिर कोई भी other state level government exams है, इन सभी एग्जाम्स की तैयारी आपको एक ही पास के अंतर्गत एक ही पास लेने में आप अलग अलग एग्जाम के मॉक टेस्ट दे सकते हो। तो चलिए कंटिन्यू कर लेते हैं, ये टॉपिक कवर करते हैं। देखिएगा जो आपका पहला यहाँ पर आ रहा है National Bank for Agriculture and Rural Development है। बहुत बार इनकी फुल फॉर्म पूछी जाती है, बाकी स्थापना से काफ़ी बार एग्जाम में सवाल आया हुआ है। नाबार्ड है, फिक्की वगैरह इन सभी की। तो नाबार्ड है National Bank for Agriculture and Rural Development है। हिंदी में बोले तो राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक हो जाएगी। तो यहाँ पर आप क्या देख रहे हो, एक तो कृषि और एक ग्रामीण विकास है, नाम से स्पष्ट है इसका कार्य क्या हो सकता है, यानी जिसका कार्य ग्रामीण लोगों को ऋण सहायता प्रदान करना है। स्थापना इंपॉर्टेंट है तो उन्नीस सौ बयासी में हुई है। नाबार्ड की स्थापना बारह जुलाई उन्नीस सौ बयासी को हुई है। याद रखिएगा इसका मुख्यालय है मुंबई महाराष्ट्र में, और मंत्रालय किस मंत्रालय के ये अधीन है तो ये मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के वित्त मंत्रालय के अंतर्गत कार्यरत है। वर्तमान में Chairman कौन है नाबार्ड के, तो नाबार्ड के वर्तमान में Chairman है जी आर चिंटाला है। ये सत्ताईस मई दो हज़ार बीस को बने हैं नाबार्ड के नए Chairman. नाबार्ड की बात करें तो ग्रामीण ऋण का लगभग पचास फीसदी उन क्षेत्रों के सहकारी बैंक और क्षेत्रीय बैंक के द्वारा भुगतान किया जाता है। नाबार्ड सहकारी बैंकों और जो आरआरबी के कार्यों को अनिवार्य और प्रकर्षण के लिए जिम्मेदार हैं।
तो ये दोनों ही सहकारी बैंक है, आरआरबी है, दोनों ही नाबार्ड के पर्यवेक्षण के अंतर्गत कार्य करती हैं। और ये जो ग्रामीण क्षेत्र में जो सहकारी बैंक होती है या फिर क्षेत्रीय बैंक होती हैं, जो ग्रामीण लोगों को ऋण वगैरह देने में सहायता करती है कृषि कार्य के लिए, तो ये नाबार्ड हो गई। उन्नीस सौ बयासी में स्थापना है, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंतर्गत आती है। डॉक्टर जी आर चिंटाला वर्तमान में इनके Chairman हैं। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से बहुत सारे एग्जाम में सवाल आते हैं, सारे सवाल भी बताने वाला हूँ किस प्रकार से आते हैं। आरबीआई की स्थापना दोस्तों 1935 में हुई है। कब हुई है? 1 अप्रैल 1935, याद रखिएगा। भारतीय रिजर्व बैंक का जो मुख्यालय है वो मुंबई में है। वर्तमान में इनके गवर्नर शक्तिकांत दास हैं। प्रथम गवर्नर कौन थे आरबीआई के? तो आप कहेंगे ओ स्मिथ थे। Reserve bank of India act है 1934 वाला, स्थापना 1935 में इसी एक्ट के तहत हुई है। आरबीआई है, इसका राष्ट्रीयकरण दोस्तों 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को हुआ है। कब हुआ? 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का राष्ट्रीयकरण हुआ है। अब देखिए इनके जो वर्तमान में डिप्टी गवर्नर कौन है, जैसे कि गवर्नर तो हो गए शक्तिकांत दास हैं, चार डिप्टी गवर्नर होते हैं आरबीआई के, ये आपको याद रखना है। तो वर्तमान में टी रविशंकर हैं, ये लेटेस्ट बने हैं। M K Jain, M D Patra, M Rajeshwar Rao, ये चार डिप्टी गवर्नर हो जाएंगे। अब देखिए एक एग्जाम में एनटीपीसी में सवाल आया था, भारतीय रिजर्व बैंक का जो लोगो है, प्रतीक है, उसमें ताड़ के पेड़ के सामने किसका यहाँ पर सिंबल है, तो ये हो जाएगा रॉयल बंगाल टाइगर। आप देख सकते हो ये आपका ताड़ का पेड़ हो जाएगा, पाम ट्री है, और इसके नीचे ये है रॉयल बंगाल टाइगर है। तो लोगों में पूछा जाता है कि निम्नलिखित में से लोगों में क्या शामिल है या फिर क्या नहीं है, तो ये रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का लोगो भी आपको याद होना चाहिए। भारत में प्रथम बार बैंकों का राष्ट्रीयकरण कब हुआ, एनटीपीसी में सवाल आया तो आप कहेंगे पहली बार जो राष्ट्रीयकरण हुआ है वो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का ही हुआ था। सबसे पहले उन्नीस सौ उनचास में, एक जनवरी उन्नीस सौ उनचास को हुआ था, आरबीआई का सबसे पहले है। लेकिन उसके बाद चौदह प्राइवेट बैंकों का राष्ट्रीयकरण हुआ था, वो उन्नीस सौ उनहत्तर में हुआ था, ठीक है। तो ये भी पूछा जाता है चौदह प्राइवेट बैंकों का राष्ट्रीयकरण उन्नीस सौ उनहत्तर में, और छः बैंकों का जो दोबारा राष्ट्रीयकरण हुआ था वो उन्नीस सौ अस्सी में हुआ था। सबसे पहले आरबीआई का उन्नीस सौ उनचास याद रखिएगा। अब देखिए बैंकिंग क्षेत्र में ग्राहकों की शिकायतों के निवारण के लिए आरबीआई ने किस अधिकारी की नियुक्ति की है, तो आप कहेंगे बैंकिंग लोकपाल की नियुक्ति की है। ये सभी प्रीवियस एग्जाम में पूछे हुए सवाल हैं। रिजर्व बैंक के गवर्नर का ऑफिस कहाँ पर है, तो सेंट्रल ऑफिस बिल्डिंग है जो शहीद भगत सिंह रोड मुंबई में है। एक सवाल ये भी पूछा हो कि आरबीआई करेंसी नोटों की छपाई किस आधार या प्रणाली पर करता है, तो न्यूनतम रिजर्व सिस्टम है, मिनिमम रिजर्व सिस्टम के अनुसार आरबीआई है वो नोटों की छपाई करता है। ये प्रणाली उन्नीस सौ छप्पन से लागू है भारत में। इसके अकॉर्डिंग भारतीय रिजर्व बैंक को हर समय कम से कम दो सौ करोड़ रुपए की संपत्ति बनाए रखनी होती है, उसके बाद वो नोट जारी करते हैं। दो हज़ार इक्कीस में आरबीआई से संबंधित एक और करंट अफेयर्स है कि वित्तीय साक्षरता सप्ताह है वो दो हज़ार इक्कीस में आठ से बारह फरवरी को मनाया गया है। तो इसका विषय क्या है, वित्तीय साक्षरता सप्ताह दो हज़ार इक्कीस का जो विषय थीम है credit discipline and credit from formal institutions, इसकी थीम हो जाएगी। और ये वित्तीय साक्षरता सप्ताह दो हज़ार सोलह से आरबीआई है वो प्रतिवर्ष आयोजित कर रहा है।
तो ये सभी आरबीआई से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस या फिर जानकारी आप देख सकते हो। अगला सवाल देखिएगा सेबी। तो सेबी यहाँ पर है security and exchange board of India, इसकी फुल फॉर्म है, इजी हो जाएगा। SEBI security and exchange board of India हो जाएगा। इसकी स्थापना दोस्तों 30 जनवरी उन्नीस सौ बानवे को वैधानिक मान्यता मिली। स्थापना है वो उन्नीस सौ बानवे याद रखिएगा। हेडक्वार्टर मुंबई महाराष्ट्र में है। वर्तमान में जो सेबी के अध्यक्ष हैं वो हैं अजय त्यागी। कौन है Chairman? अजय त्यागी हैं सेबी के Chairman हैं। सेबी हिंदी में बोले तो भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड हो जाएगी। जो सिक्योरिटीज़ हैं, कमोडिटी मार्केट हैं, यानी गोल्ड वगैरह, मेटल्स जो मार्केट, कॉपर वगैरह, वो कमोडिटी है। बाकी जो भी शेयर मार्केट रहता है, आपकी कंपनी लिस्टेड है, वो सिक्योरिटीज़ है। तो भारत में प्रतिभूति, सिक्योरिटी और कमोडिटी मार्केट का ये नियामक बोर्ड है, सारा कंट्रोल है शेयर मार्केट का, वो सेबी के पास। ये सेबी वगैरह, सेबी ही शेयर मार्केट से संबंधित नियम और कानून बनाती हैं। सेबी की स्थापना वैसे उन्नीस सौ अट्ठासी में हो गई थी, लेकिन जो वैधानिक मान्यता मिली है वो उन्नीस सौ बानवे में मिली है। सेबी के जो क्षेत्रीय कार्यालय है वो नई दिल्ली, कोलकाता, चेन्नई और अहमदाबाद में है। और सेबी के जो हॉल टाइम मेंबर्स हैं उसमें कौन है दोस्तों? तो उनमें है जी महालिंगम और उसके बाद माधवीपुरी बुच हैं और एस के मोहांती हैं। ये हॉल टाइम मेंबर्स हैं सेबी के। तो ये सेबी की स्थापना याद रखना है। और वर्तमान में अध्यक्ष हैं अजय त्यागी, उन्नीस सौ बानवे में स्थापना हुई थी। सिडबी की बात करें तो ये भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक, इसकी फुल फॉर्म पूछी जाती है small industry development bank of India, जिसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ नब्बे में। सिडबी है जो लघु उद्योग विकास बैंक है, जिसका मुख्यालय लखनऊ उत्तर प्रदेश याद रखिएगा। और सेबी के वर्तमान में Chairman और मैनेजिंग डायरेक्टर कौन है दोस्तों? वो हो जाएंगे शिव सुब्रमण्यम रमन हैं इनके वर्तमान में Chairman किसके? सिडबी के। अप्रैल दो हज़ार इक्कीस का ये करंट अफेयर्स का सवाल बन सकता है। Chairman कौन है सिडबी के? तो आप कहेंगे शिवा रमन हो जाएंगे इनके Chairman. तो ये भारत की स्वतंत्र एक वित्तीय संस्था है जो सूक्ष्म, लघु एवं मध्यम उद्योगों की वृद्धि एवं विकास के लिए तत्पर है। भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक स्थापना याद रखिए और हेडक्वार्टर जरूर याद रखना। अगला सवाल देखिएगा, बाकी यहाँ पर एग्जाम में आ जाए कि सिडबी का सबसे बड़ा व्यक्तिगत शेयर धारक कौन है, तो वो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के पास जो सिडबी के सोलह पॉइंट तिहत्तर फीसदी शेयर इनके पास में है हिस्सेदारी। अगला सवाल आईडीआई आईडीबीआई की बात करें, जो ये तो सिडबी था, एस हटा दे तो industrial development bank of India हो जाता। तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौंसठ में हुई है, सिडबी की उन्नीस सौ नब्बे में हुई है, इसकी बाद में हुई है, यानी पहले हुई है, सॉरी सिडबी की बाद में हुई थी। तो उन्नीस सौ चौंसठ में एक जुलाई उन्नीस सौ चौंसठ को आईडीबीआई की स्थापना है, जिसका हेडक्वार्टर मुंबई महाराष्ट्र में है। वर्तमान में आईडीबीआई के जो Chairman है वो एम आर कुमार है। कौन है? एम आर कुमार हैं आईडीबीआई के Chairman. एमडी और CEO की बात करें आईडीबीआई के राकेश शर्मा हो जाएंगे। और एलआईसी है, ये आईडीबीआई का सबसे बड़ा व्यक्तिगत शेयर धारक है, सबसे अधिक शेयर लगभग पचास फीसदी के आसपास आईडीबीआई के वो एलआईसी के पास है। तो स्थापना उन्नीस सौ चौंसठ में, वर्तमान में Chairman एम आर कुमार हैं। बात करूं एनएसडीएल की, ठीक है, नेशनल सिक्योरिटी डिपॉजिटरी लिमिटेड है, एनएसडीएल है। तो यदि आप शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करते हो तो आपको पता है पहले वहाँ पर एक डीमैट अकाउंट खोला जाता है। जिस प्रकार बैंक में आपका अकाउंट खोला जाएगा ना, पैसे वगैरह आप करते हो ट्रांजैक्शन या फिर सेविंग करते हो, सेव करते हो, तो आपका डी बैंक में अकाउंट ज़रूरी है। इसी प्रकार शेयर मार्केट में शेयर खरीदने या बेचने के लिए एग्जाम में पूछा हुआ सवाल है क्या चाहिए, तो आप कहेंगे डीमैट अकाउंट चाहिए। जिस प्रकार आप अपना अकाउंट बैंक में खोलते हो उसी प्रकार डीमैट अकाउंट है। ये ये जो डिपॉजिटरी है, जैसे नेशनल सिक्योरिटी डिपॉजिटरी लिमिटेड है, इनके यहाँ खोला जाता है। तो ये हो जाएगी depository N S D L S C D S L है। और जो एन एस डी एल है ये फर्स्ट इलेक्ट्रॉनिक सिक्योरिटी डिपॉजिटरी है भारत की। एन एस डी एल है ये डिपॉजिटरी है एन एस ई की, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज की। और जो सी डी एस एल है इसी प्रकार वो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज की डिपॉजिटरी हो जाएगी। तो ये एन एस डी एल और सी डी एस एल है, एन एस ई और बी एस ई हैं। जो स्टॉक एक्सचेंज है वहाँ पर आपका जो डीमैट अकाउंट रहता है, यहाँ पर आपका सारा डाटा रहेगा, कौन सा शेयर आपके पास कितने हैं। तो स्थापना इसकी हुई है उन्नीस सौ छियानवे में, ठीक है। एन एस डी एल की स्थापना याद रखिएगा उन्नीस सौ छियानवे में। मुख्यालय मुंबई महाराष्ट्र में है। इनके वर्तमान में एम डी और CEO है वो है दोस्तों जी वी नागेश्वर राव। कौन है वर्तमान में मैनेजिंग डायरेक्टर एन एस डी एल के? जी वी नागेश्वर राव है। Chairman है बी ए प्रभाकर। और ये फर्स्ट इलेक्ट्रॉनिक सिक्योरिटी डिपॉजिटरी हो जाएगी। एन एस डी एल है वो एन एस ई की है, सी डी एस एल है वो बी एस ई की डिपॉजिटरी है। अब देखिए central depository limit service limited, ये सी डी एस एल की फुल फॉर्म हो जाएगी। ये है दोस्तों बी एस ई की। एक होता है आपके एन एस ई है, ज़्यादातर दोनों ही एन एस ई में भी ट्रेडिंग होती है और बी एस ई में भी ट्रेडिंग होती है। सभी शेयर जो कंपनीज हैं वो दोनों ही यहाँ पर लिस्ट रहती हैं, जो जहाँ चाहे आप ट्रेडिंग कर सकते हो। और जो सी डी एस एल है इसकी स्थापना उन्नीस सौ निन्यानवे में हुई है, ठीक है। मुख्यालय मुंबई महाराष्ट्र में है। मैनेजिंग डायरेक्टर और सी ई ओ है वो नेहल वोहरा है। Chairman जो सी डी एस एल के वो श्री बालकृष्ण वी चौबल हो जाएंगे। तो ये स्थापना उन्नीस सौ निन्यानवे में हुई है, Headquarter मुंबई में, और वर्तमान में जो एम डी है वो है नेहल वोहरा। अगला सवाल देखिएगा फिक्की का। फिक्की की बात करें, इसकी स्थापना से बहुत बार एग्जाम में सवाल आता है, तो आप कहेंगे उन्नीस सौ सत्ताईस में फिक्की की स्थापना हुई थी। फिक्की की फुल फॉर्म याद रखना आपको, federation of Indian chambers of commerce and industry, भारतीय वाणिज्य एवं उद्योग महासंघ हो जाएगा। स्थापना one nine to seven उन्नीस सौ सत्ताईस में। Headquarter नई दिल्ली में है। अध्यक्ष उदय शंकर याद रखना, फिक्की के अध्यक्ष कौन है आप कहेंगे फिक्की उदय, उदय शंकर है फिक्की के अध्यक्ष। और जो सेक्रेटरी जनरल फिक्की के वो दिलीप चेनॉय हैं। ये भारत का सबसे बड़ा, सबसे पुराना और शीर्ष अपेक्स जो व्यापार संगठन है वो फिक्की है। स्थापना है वो उन्नीस सौ सत्ताईस में महात्मा गांधी की सलाह पर घनश्याम दास बिरला और पुरुषोत्तम ठक्कर के द्वारा की गई है फिक्की की स्थापना उन्नीस सौ सत्ताईस में। अगला सवाल देखिएगा, जो आपके पी एफ आर डी ए हैं यानी pension fund regulatory and development authority हैं, पेंशन निधि विनियामक और विकास प्राधिकरण, स्थापना जो हुई है इसकी वो दोस्तों दो हज़ार तीन में हुई थी, तब उसका नाम था I P R D A. तो आप कहेंगे I P R D A की स्थापना है वो तो हुई है तेईस अगस्त दो हज़ार तीन को।
आईपीआरडीए का मतलब है interim pension fund regulatory and development authority है और ये बिल पास हुआ है फरवरी 2003 में। उसके बाद इसकी स्थापना 23 अगस्त 2003 को हुई थी। और जो pension fund regulatory and development authority act है ये आपके 2013 में पास हुआ है। तो पेंशन फंड ये नाम है, कह सकते हो ये वाला एक्ट 2013 में और आईपीआरडीए 2003 में। इसके हेडक्वार्टर की बात करें तो ये न्यू दिल्ली में, नई दिल्ली में मुख्यालय है। पेंशन फंड के लिए बनाई गई एक नियामक संस्था है। पेंशन फंड जैसे कि आपको पता है नेशनल पेंशन सिस्टम है, उनके लिए नियामक संस्था कौन सी हो जाएगी? ये सेम आपके हो जाएगी पीएफआरडीए यानी पेंशन निधि विनियामक और विकास प्राधिकरण के द्वारा इसका विनियमन किया जाता है। नेशनल पेंशन सिस्टम से एनटीपीसी में सवाल आया हुआ है कि इसकी स्थापना कब हुई है, तो भारत सरकार ने देश में पेंशन क्षेत्र के विकास और विनियमन के लिए 10 अक्टूबर 2003 को पेंशन निधि विनियामक और विकास प्राधिकरण स्थापित किया है। ये तो हुआ था आपके पीएफआरडीए हैं, उसका नाम पहले आपके आईपीआरडीए था जिसकी स्थापना 2003 में, और पीएफआरडीए है इसकी स्थापना 2013 में हुई है। इसी के तहत यहाँ पर एनपीएस नेशनल पेंशन सिस्टम है वो 2004 में स्थापित हुआ है। तो ये राष्ट्रीय पेंशन प्रणाली 1 जनवरी 2004 को सभी नागरिकों को सेवानिवृत्त आय प्रदान करने के उद्देश्य से आरंभ की गई थी। शुरुआत में यानी जनवरी 2004 में जब शुरुआत हुई थी उस समय केवल गवर्नमेंट जो कर्मचारी हैं उनके लिए ये राष्ट्रीय पेंशन प्रणाली थी। बाद में 2009 में ये सभी वर्गों के लिए इसे खोल दिया है, वो 2009 में खोला गया था। अगला सवाल देखिएगा, national association of software and service companies NASSCOM है। इसकी फुल फॉर्म तो आपको पता होना ही चाहिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो national association of software and service C O M यानी कंपनीज हो जाएगी। इसकी स्थापना, नास्कॉम की स्थापना 1998 में हुई है। तो उन्नीस सौ, सॉरी, एट्टी एट में, उन्नीस सौ अट्ठासी में, 1 मार्च 1988 को नास्कॉम की स्थापना, हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है। वर्तमान में इनके अध्यक्ष कौन है नास्कॉम के? तो देवजानी घोष हैं इनके अध्यक्ष, देवजानी घोष हैं। नास्कॉम यानी national association of software and service company जिसकी स्थापना 1988 में, और इसकी चेयरपर्सन है वो रेखा एम मेनन है जो प्रथम महिला अध्यक्ष भी हैं। और वर्तमान में जो वाइस प्रेसिडेंट एंड CEO है वो अमित अग्रवाल हैं। प्रेसिडेंट है देवजानी घोष और चेयरपर्सन रेखा एम मेनन हो जाएगी। 1988 में नास्कॉम की स्थापना हुई थी। अगला सवाल देखिए यहाँ पर, जो अगला आपके संगठन कह सकते हो council of scientific and industrial research है, सी एस I R है। इसकी स्थापना 1942 में हुई है। Council of scientific and industrial research यानी सी एस I R स्थापना 26 सितंबर 1942 को हुई है। हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली, नई दिल्ली में है। अध्यक्ष भारत के प्रधानमंत्री हैं, इनके अध्यक्ष होते हैं सी एस I R के। वाइस प्रेसिडेंट है वो वर्तमान में जितेंद्र सिंह हैं। डायरेक्टर जनरल है वो सी एस I R के, उनका नाम है डॉक्टर शेखर सी मांडे, वर्तमान में डायरेक्टर जनरल हैं। और इनके संस्थापक सी एस I R के जो फाउंडर हैं वो हैं दोस्तों एरकट Ramaswamy Mudaliar and Shanti Swarup Bhatnagar हैं। तो ये वैज्ञानिक एवं औद्योगिक अनुसंधान परिषद भारत का सबसे बड़ा विज्ञान तथा प्रौद्योगिकी अनुसंधान एवं विकास संस्थान है। इसका वित्तीय प्रबंधन भारत सरकार के विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्रालय के द्वारा किया जाता है। इसके अंतर्गत सी एस I R के अंडर में अड़तीस रिसर्च लेबोरेटरी है वो कार्यरत है। तो ये हो गया आपके council of scientific and industrial research, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ बयालीस में हुई है। वर्तमान में इनके डायरेक्टर जनरल है वो शेखर सी मांडे हो जाएंगे। अब नेक्स्ट मैं बात करूँ वो है दोस्तों नेशनल हाउसिंग बैंक यानी राष्ट्रीय आवास बैंक है, जिसकी स्थापना 9 जुलाई 1988 को हुई थी। ठीक है, मुख्यालय नई दिल्ली में है और इनके ओनर है मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंतर्गत आता है नेशनल हाउसिंग बैंक है। मैनेजिंग डायरेक्टर कौन है? एन एच बी राष्ट्रीय आवास बैंक के वो है दोस्तों शारदा कुमार होता है। वर्तमान में इनके एम डी है नेशनल हाउसिंग बैंक के। बाकी यदि आपको कोई भी PDF चाहिए जैसे NTPC में पूछे हुए सवाल है तो आप हमारी वेबसाइट जरूर विजिट कीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, top trending G K dot in website है। नेक्स्ट है आपके telecom regulatory authority of India TRAI हो जाएगा। तो ट्राई की स्थापना उन्नीस सौ सत्तानवे में हुई थी, 20 फरवरी उन्नीस सौ सत्तानवे में ट्राई यानी telecom regulatory authority of India की स्थापना, जिसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है। वर्तमान में ट्राई के जो Chairman हैं डॉक्टर पी डी वाघेला हो जाएंगे। कौन है? पी डी वाघेला हैं telecom regulatory authority of India के Chairman. और जो telecommunication dispute settlement and appellate tribunal जो टी डी एस टी है वो इसकी इसी के अंतर्गत आ जाता है, दूरसंचार विवाद एवं अपील अधिकरण है। ये 2000 में स्थापित हुआ है। टी डी एस टी आपको याद रखिएगा 2000 में जो telecommunication dispute settlement and appellate tribunal है 2000 में स्थापित हुआ है। फिर मैं यहाँ पर बात करूँ आपके वो है food safety and standard authority of India FSSAI है। इसकी स्थापना दोस्तों अगस्त 2011 में हुई है। Food safety and standards authority of India की स्थापना ये किस एक्ट के तहत हुई है? तो ये food safety and standard act 2006 के तहत फज्जाई की स्थापना अगस्त 2011 में की गई है। तो फज्जाई को 2008 में स्थापित किया गया था, लेकिन खाद्य प्राधिकरण के भीतर काम प्रभावी रूप से 2011 में इसके नियम वगैरह लागू हुए हैं। मुख्यालय फज्जाई का दोस्तों न्यू दिल्ली में है। वर्तमान में फज्जाई के जो चेयरपर्सन है वो मिस रीता तेवटिया हो जाएगी और इनके CEO है वो है दोस्तों श्री अरुण सिंघल। तो ये हो गया आपकी फज्जाई जिसकी स्थापना 2011 में हुई थी, मुख्यालय न्यू दिल्ली में है, चेयरपर्सन है वो रीता तेवटिया हैं और CEO है Shri Arun Singhal. Bureau of Indian standard है BIS की स्थापना 1986 में कब हुई है दोस्तों? BIS छियासी, उन्नीस सौ छियासी में। ये उपभोक्ता मामले, खाद्य एवं सार्वजनिक वितरण मंत्रालय के अधीन कार्यरत हैं। स्थापना 1986 में संसद के द्वारा पारित किया गया था इसका अधिनियम जो मानक ब्यूरो अधिनियम है। BIS 1 अप्रैल उन्नीस सौ सतासी को अस्तित्व में आया था बाद में। वर्तमान में BIS के डायरेक्टर जनरल कौन है? प्रमोद कुमार तिवारी हैं। भारतीय मानक ब्यूरो का जो हेडक्वार्टर है वो नई दिल्ली में है। इसके 5 रीजनल कार्यालय भी हैं जो कोलकाता, चेन्नई, मुंबई, चंडीगढ़ और दिल्ली में स्थित हैं। तो ये नेशनल स्टैंडर्ड बॉडी है जिसकी स्थापना है BIS act 2016 के तहत हुई है।
अब देखिए दोस्तों, बीआईएस के कार्य से काफ़ी बार एग्जाम में सवाल आ जाता है। तो प्रमुख कार्य मानक निर्धारण होता है, अंतर्राष्ट्रीय गतिविधियां, उत्पाद को प्रमाणन करने के लिए हॉलमार्किंग हो गया, प्रयोगशाला सेवाएं, प्रशिक्षण सेवाएं, राष्ट्रीय मानकीकरण प्रशिक्षण संस्थान और उपभोक्ता मामले और प्रचार है इसके प्रमुख कार्य। इसकी स्थापना उन्नीस सौ छियासी में याद रखिएगा। अगला सवाल देखिएगा, board of control for cricket in India यानी बीसीसीआई की स्थापना उन्नीस सौ अट्ठाईस में, मुख्यालय वानखेड़े स्टेडियम मुंबई महाराष्ट्र में। वर्तमान में बीसीसीआई के अध्यक्ष हैं सौरव गांगुली, उपाध्यक्ष राजीव शुक्ला, सचिव हैं जय शाह और बीसीसीआई के अंतर्गत जो आपकी मेंस क्रिकेट टीम के कोच है वो Ravi Shastri, women cricket team के कोच हैं रमेश पोवार हैं। मई दो हज़ार इक्कीस से बीसीसीआई के प्रथम अध्यक्ष आर ई ग्रांट गोवन हैं। बीसीसीआई के थर्ड अध्यक्ष जो नवाब हमीदुल्ला खान है वो भोपाल के अंतिम शासक थे। बीसीसीआई के द्वारा आयोजित जो घरेलू यानी डोमेस्टिक क्रिकेट की प्रतियोगिताएं हैं उसके अंतर्गत Cooch Behar trophy, Ranji trophy, Duleep trophy, NKP Salve challenger trophy, Deodhar trophy, Vijay Hazare trophy, IPL हो गया, सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी है, विन्नू मानकर ट्रॉफी और ईरानी कप है। ये कुछ घरेलू प्रतियोगिताएं हैं जो बीसीसीआई आयोजित करती है। वर्तमान में नेशनल क्रिकेट टीम के कप्तान विराट कोहली हैं और वुमन की जो नेशनल क्रिकेट टीम के कैप्टन मिताली राज हैं। टी ट्वेंटी के हरमनप्रीत कौर हो जाएगी। इंडिया केमिकल काउंसिल आईसीसी, जो इंडिया केमिकल काउंसिल की बात हो रही है, इसकी स्थापना उन्नीस सौ अड़तीस में हुई है। मुख्यालय आईसीसी यानी इंडियन केमिकल काउंसिल का है वो मुंबई में है। इनके वर्तमान में जो जनरल डायरेक्टर हैं वो एस एच आपके हो जाएंगे खरंगले। तो वर्तमान में इंडियन केमिकल काउंसिल के जो डायरेक्टर जनरल डायरेक्टर हैं वो दोस्तों एच एस खरंगले। तो आईसीसी के बारे में नहीं, इंडियन केमिकल काउंसिल के बारे में आपको एक तो उन्नीस सौ अड़तीस में स्थापना है, हेडक्वार्टर मुंबई में है। और यदि करंट से पूछा जाता है इनके डायरेक्टर जनरल डायरेक्टर कौन है तो आप कहेंगे एच एस खरंगले हो जाएंगे। नेक्स्ट में देखिएगा, Indian stainless steel development association I double S D A. तो I double S D A की स्थापना उन्नीस सौ नवासी में हुई है। Indian stainless steel development association जिनके वर्तमान में अध्यक्ष हैं मिस्टर के के पाहुजा, इनके अध्यक्ष हैं। मुख्यालय है वो गुड़गांव हरियाणा में है, तो गुरुग्राम हरियाणा में ये मुख्यालय है स्टेनलेस स्टील डेवलपमेंट एसोसिएशन का। नेक्स्ट बात करूं, सेंट्रल स्टैटिस्टिक्स ऑफिस है सी एस ओ है, जिसकी स्थापना दो मई उन्नीस सौ इक्यावन में हुई है और सी एस ओ का मुख्यालय है न्यू दिल्ली में। इसी प्रकार एन एस सी है नेशनल स्टैटिस्टिकल कमीशन, तो नेशनल स्टैटिस्टिकल कमीशन है जिसकी जो स्थापना है या फिर ये प्रभावी रूप से प्रभाव में आया है वो बारह जुलाई दो हज़ार छह को आया है। तो ये कॉन्स्टिट्यूट हुआ है संविधान में बारह जुलाई दो हज़ार छह को। एनएससी नेशनल स्टैटिस्टिकल कमीशन है, मुख्यालय न्यू दिल्ली में। वर्तमान में नेशनल स्टैटिस्टिकल कमीशन है, इसके अध्यक्ष या चेयरपर्सन कौन है? बिमल कुमार रॉय हो जाएंगे।
अगला आपके यहाँ पर institute है वो नेशनल सेफ्टी काउंसिल है। नेशनल सेफ्टी जो काउंसिल है, राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद, इसकी स्थापना 1966 में हुई है, 4 मार्च 1966 को। Headquarter दोस्तों बेलापुर नवी मुंबई में है। मंत्रालय मिनिस्ट्री ऑफ लेबर के अंतर्गत आता है। वर्तमान में Chairman है जो नेशनल सेफ्टी काउंसिल के, वो कौन है? श्री एस एन सुब्रमण्यम इनके Chairman है। फरवरी 2021 से ये एन एस सी यानी नेशनल सेफ्टी काउंसिल के Chairman हैं। राष्ट्रीय स्तर पर सुरक्षा है, स्वास्थ्य और पर्यावरण यानी जो एस एच ई विकसित करना और बनाए रखना इसका कार्य हो जाएगा। अगला यहाँ पर बात करें सेंट्रल पॉल्यूशन एवं कंट्रोल बोर्ड यानी CPCB, central pollution control board, इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौहत्तर में हुई है सीपीसीबी, जिसका मुख्यालय न्यू दिल्ली में। वर्तमान में चेयरपर्सन है श्री नरेश पाल गंगवार हैं, वो सीपीसीबी के अध्यक्ष या फिर चेयरपर्सन कह सकते हो। इनका हेड ऑफिस है वो न्यू दिल्ली में है और 7 जोनल ऑफिस हैं, 5 लेबोरेटरीज हैं सीपीसीबी के अंतर्गत हैं। कार्य के अंतर्गत ये एयर क्वालिटी है, अर्बन एरिया प्रोग्राम है, वाटर क्वालिटी है, municipal solid water waste rule है, जो नॉइज़ पोल्यूशन है, एनवायरनमेंट डाटा स्टेटिक्स है, ये सभी कार्य रहता है किसका? ये हो जाएगा CPCB, central pollution control board, स्थापना उन्नीस सौ चौहत्तर में। बात करूँ यहाँ पर सीबीएफसी यानी central board of film certification है, तो फिल्म को सर्टिफिकेट देने के लिए जो सीबीएफसी की स्थापना 1951 में हुई थी, कब? 15 जनवरी 1951 को। और जो सीबीएफसी का मुख्यालय है वो दोस्तों मुंबई में है। वर्तमान में चेयरपर्सन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, प्रसून जोशी, याद रखिएगा। सीबीसीएफसी यानी central board of film certification है, इसके जो चेयरपर्सन प्रसून जोशी हैं, ये ministry of information and broadcasting के अंतर्गत आते हैं। केंद्रीय फिल्म प्रमाणन बोर्ड है, जो बात हो रही है सीबीएफसी की, इसकी स्थापना है वो सिनेमेटोग्राफ एक्ट उन्नीस सौ बावन के तहत की गई है। पूर्व में जो सेंसर बोर्ड के नाम से प्रसिद्ध, इसका पहले नाम सेंसर बोर्ड था और इसी नाम से प्रसिद्ध ये संगठन भारत में प्रदर्शित होने वाले विभिन्न श्रेणी की फिल्मों के लिए प्रमाण पत्र जारी करते हैं। किस प्रकार के चार प्रमाण पत्र यहाँ पर जारी किए जाते हैं केंद्रीय फिल्म प्रमाणन बोर्ड की ओर से। एग्जाम में आ जाए निम्नलिखित में से जो फिल्म सर्टिफिकेट में यू का क्या मतलब है, तो यू है जैसे हिंदी में अ कह सकते हो, अनिर्बंधित, यानी इन फिल्मों को सब किसी भी आयु वर्ग के व्यक्ति देख सकते हैं, सभी आयु वर्ग के व्यक्ति देख सकते हैं। यू वाले अनिर्बंधित हैं, अनिर्बंधित। उसके बाद यू ए आप देखते होंगे, जैसी मूवी स्टार्ट होती है तो सर्टिफिकेट आपको देखने को मिलता है, या फिर हिंदी में बोले तो अ व, ठीक है। तो इस श्रेणी की फिल्मों के कुछ दृश्यों में हिंसा होगी या फिर अश्लील भाषा, यौन संबंधित सामग्री हो सकती है। तो इस श्रेणी की फिल्में केवल 12 साल से बड़े व्यक्ति हैं, बड़े 12 साल से बड़े व्यक्ति किसी अभिभावक की उपस्थिति में ही देख सकते हैं। तो ये हो गया यू ए सर्टिफिकेट है। उसके बाद ए होता है, तो इसके लिए सिर्फ वयस्क यानी 18 साल या उससे अधिक उम्र वाले व्यक्ति हैं वो देख सकते हैं ए कैटेगरी। एक दोस्तों एस भी होती है हिंदी में, जिसे वी विशेष कह सकते हो, वह वयस्क हो गया, ठीक है। विशेष यानी एस जो स्पेशल है, ये विशेष श्रेणी है और बिरले ही बहुत कम प्रदान होती है, तो उन फिल्मों को दी जाती हैं जो विशिष्ट दर्शक जैसे कि इंजीनियर है, डॉक्टर है आदि के लिए बनाई गई है। विशिष्ट दर्शकों के लिए कि केवल इंजीनियर के लिए कोई फिल्म बनाई गई है या फिर केवल डॉक्टर के लिए है, तो वो विशेष हो जाएगी।
नेक्स्ट बात करूं defence research and development organisation की, डीआरडीओ की, तो डीआरडीओ है, इसकी स्थापना दोस्तों उन्नीस सौ अट्ठावन में हुई थी। कब हुई थी? उन्नीस सौ अट्ठावन में। डीआरडीओ का जो मुख्यालय है वो न्यू दिल्ली में है। और ये दोस्तों जो एजेंसी डीआरडीओ हो जाएगी ये किसके अंतर्गत कार्यरत है? तो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस है, डिफेंस मंत्रालय है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के तहत ये कार्य करता है, डीआरडीओ है, रक्षा मंत्रालय के अधीन है। स्थापना डीआरडीओ सॉरी हेडक्वार्टर डीआरडीओ भवन न्यू दिल्ली में, स्थापना उन्नीस सौ अट्ठावन में। और Chairman कौन है डीआरडीओ के, ये इंपॉर्टेंट है, डॉक्टर जी सतीश रेड्डी इनके वर्तमान में Chairman है डीआरडीओ की। और यहाँ पर कुछ डीआरडीओ से संबंधित और फैक्ट बताऊँ तो डीआरडीओ ने उन्नीस सौ साठ के दशक में सतह से हवा में मार करने वाली मिसाइल में अपनी पहली बड़ी परियोजना इंडिगो परियोजना के रूप में शुरू की है। तो इंडिगो परियोजना थी जो हवा में सतह से हवा में मार करने वाली जो पहली मिसाइल थी उन्नीस सौ साठ के दशक में, ये डीआरडीओ के द्वारा। अब डीआरडीओ के आपको पूछ रहे हैं टोटल कितनी प्रयोगशाला है, तो डीआरडीओ की टोटल बावन प्रयोगशाला है। प्रमुख संस्थाएं डीआरडीओ की आप देख लीजिएगा वो कहाँ पर स्थित हैं, तो advance numerical research and analysis group है ये हैदराबाद में, एडवांस सिस्टम्स लेबोरेटरी हैदराबाद में है, aerial delivery research and development establishment ये आगरा में है, एरोनॉटिकल डेवलपमेंट establishment बेंगलुरु में, armaments research and development establishment ये पुणे में है, सेंटर फॉर एयरबोर्न सिस्टम ये दोस्तों बेंगलुरु में। ये सभी आप इंस्टीट्यूट देख रहे हो ये डीआरडीओ की ही संस्थाएं हैं। Centre for airborne system Bengaluru में है, centre for artificial intelligence and robotics ये इंपॉर्टेंट याद रखिएगा ये भी बेंगलुरु में, centre for fire explosive and environment safety Delhi में है, और defence food research laboratory Mysore में है, टर्मिनल बैलिस्टिक रिसर्च लेबोरेटरी ये दोस्तों चंडीगढ़ में है। नेक्स्ट है जीएसआई यानी जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया है। तो जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की स्थापना अट्ठारह सौ इक्यावन में की गई है, चार मार्च को, हेडक्वार्टर कोलकाता में है। वर्तमान में जीएसआई के डायरेक्टर जनरल हैं श्री राजेंद्र सिंह गरखल हैं। इसका मंत्रालय है वो माइंस, जो खनन मंत्रालय के अंतर्गत ये जीएसआई है। अगला बात कीजिए अपन Indian council of medical research ICMR की बात करें तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ ग्यारह में हुई है, ठीक है। ICMR Indian council of medical research जिसकी स्थापना दोस्तों उन्नीस सौ ग्यारह में हुई है। उस समय स्थापना हुई थी तो इसका नाम था आईआरएफए, ठीक है। उन्नीस सौ उनचास में इसका नाम चेंज होकर ये हो गया ICMR Indian council of medical research. शुरुआत में आईआरएफए थे जिसकी स्थापना उन्नीस सौ ग्यारह में, नाम चेंज हुआ उन्नीस सौ उनचास में, मुख्यालय न्यू दिल्ली में, और डायरेक्टर जनरल हैं जो आईसीएमआर के वो दोस्तों बलराम भार्गव, याद रखिएगा डायरेक्टर जनरल हैं आईसीएमआर के। अब इनकी की आईसीएमआर के भी काफ़ी इंस्टीट्यूट है वो कहाँ पर स्थित है? नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ न्यूट्रिशन ये हैदराबाद में है, national animal research facility for biomedical research ये भी हैदराबाद में, national institute for research in tuberculosis है ये दोस्तों चेन्नई में है, और नेशनल institute of epidemiology है, ये भी चेन्नई में। National institute of cancer prevention and research है, ये नोएडा में है। National institute of malaria research है, ये दिल्ली में है। तो ये कुछ आप नेशनल institute देख सकते हो जो कि आईसीएमआर के अंतर्गत आती हैं। ये कहाँ पर स्थित है आप पीडीएफ फाइल में ज़रूर देख लेना। एक दोस्तों आईसीएमआर वायरस यूनिट है, वो कोलकाता में है। और फिर मैं बात करूँ बीमा विनियामक और विकास प्राधिकरण यानी IRDA insurance regulatory and development authority है, जिसकी स्थापना 1999 में, ठीक है। बीमा होगा निन्यानवे वर्ष में, तो बीमा विनियामक और विकास प्राधिकरण है ये 1999 में, ठीक है। और ये दोस्तों हो जाएगी insurance regulatory and development authority act 1999 के तहत स्थापित। मल्होत्रा समिति की सिफारिश के बाद इसे स्थापित या फिर गठन किया गया है 1999 में मल्होत्रा समिति की सिफारिश के बाद में। इसका हेडक्वार्टर हैदराबाद तेलंगाना में याद रखिएगा। बीमा विनियामक और विकास प्राधिकरण यानी आईआरडीए का जो मुख्यालय है वो हैदराबाद तेलंगाना में। 2001 तक वैसे इसका हेडक्वार्टर दिल्ली में था। Chairman वर्तमान में ये वैकेंट हैं। इससे पहले जो Chairman रह चुके हैं तो इनके थे सुभाष चंद्र खुंटिया थे आईआरडीए के Chairman. उद्देश्य क्या है तो बीमा की पॉलिसी धारकों के हितों की रक्षा करना, जिन्होंने ये पॉलिसी ले रखी है उन सभी के हितों की रक्षा करना। बीमा उद्योग का क्रमबद्ध विनियमन हो गया, संवर्धन और संबंधित आकस्मिक मामले पर कार्य करता है। और आईआरडीए में सदस्यों की संख्या टोटल 10 है। नेक्स्ट देखिएगा Indian council of agricultural research है, तो आईसीएआर यानी भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद है। इसकी स्थापना 16 जुलाई उन्नीस सौ उनतीस को हुई है। मुख्यालय दोस्तों नई दिल्ली में इसका है। तो ये 16 जुलाई उन्नीस सौ उनतीस को भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद है। तो इस सोसाइटी का पहले नाम imperial council of agricultural research था और वर्तमान में इनके जो डायरेक्टर जनरल हैं आईसीएआर के यानी Indian council of agricultural and research के जो डायरेक्टर जनरल वो दोस्तों त्रिलोचन महोत्रा हैं। तो त्रिलोचन महापात्रा वर्तमान में भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के सेक्रेटरी और डायरेक्टर जनरल हैं आईसीएआर के। और श्री नरेंद्र सिंह तोमर आपको पता ही होगा, ये हैं एग्रीकल्चर एंड फार्मर जो कृषि मंत्री कह सकते हो। नेक्स्ट बात करते हैं अपन inland waterways authority of India की। तो भारतीय अंतर्देशीय जलमार्ग जलमार्ग प्राधिकरण है। इसकी स्थापना 1986 में हुई थी। 17 अक्टूबर 1986 को याद रखिएगा भारतीय अंतर्देशीय जल मार्ग प्राधिकरण की स्थापना हुई है। हेडक्वार्टर दोस्तों आईडब्ल्यूएआई का है नोएडा उत्तर प्रदेश में। अंतर्देशीय जलमार्ग की वैसे टोटल लंबाई है वो 14,500 किलोमीटर है, जिसमें से लगभग बावन सौ किलोमीटर नदी और 4000 किमी नहरों का उपयोग होता है जहाज़ों के द्वारा। टोटल देखिए है कितने नेशनल वाटरवे, तो 111 भारत में टोटल नेशनल वाटरवे हैं। और आपको ये भारतीय अंतर्देशीय जलमार्ग प्राधिकरण का पूछा है तो इसकी स्थापना 1986 में।
पूछा मतलब यदि एग्जाम में आ जाए भारतीय अंतर्देशीय जलमार्ग प्राधिकरण की स्थापना आप कहेंगे उन्नीस सौ छियासी में और हेडक्वार्टर है वो नोएडा उत्तर प्रदेश में है। टोटल 111 नेशनल वाटरवे याद रखिएगा। अब वाटरवे से काफ़ी बार एनटीपीसी एग्जाम में सवाल आया हुआ है कि इनके बीच में है, कौन सी नदी से होता हुआ है, तो नेशनल वाटरवे one two three four five six ये छः ही छः वाटरवे काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं एग्जाम की दृष्टि से। एन डब्ल्यू वन की बात करूँ नेशनल वाटरवे वन की, तो ये प्रयागराज से हल्दिया के बीच में चलता है। कौन सी नदी को कवर करता है? गंगा, भागीरथी और हुगली नदी रिवर सिस्टम से होता हुआ। इसकी लंबाई एग्जाम में पूछा हुआ सवाल है, एक हज़ार छः सौ बीस किलोमीटर है लंबाई नेशनल वाटरवे फर्स्ट जो प्रयागराज हल्दिया के मध्य है। बात करूँ सेकंड की, ये सदिया और धुबरी के मध्य है और ब्रह्मपुत्र नदी से होता हुआ, तो नेशनल वाटरवे सेकंड याद रखिएगा ब्रह्मपुत्र नदी, सदिया धुबरी के मध्य, और इसकी लंबाई है आठ सौ इक्यानवे किलोमीटर है वो सेकंड की, सोलह सौ बीस प्रथम की है। प्रयागराज हल्दिया के मध्य प्रथम है, सदिया धुबरी के मध्य द्वितीय है। द्वितीय में ब्रह्मपुत्र नदी से होता हुआ, क्योंकि एक ही नदी है तो यहाँ से सवाल जरूर पूछा जाता है एग्जाम में। नेशनल वाटरवे थ्री की बात करें तो कोझिकोड से कोलम के मध्य चलता है। किन के मध्य है तो ये फैला हुआ है वेस्ट कोस्ट कैनाल जो कि चंपकारा कैनाल और उद्योग मंडल कैनाल से होता हुआ टोटल 205 किलोमीटर की लंबाई है। कोझिकोड कोलम के मध्य नेशनल वाटरवे थ्री 205 किलोमीटर की लंबाई के साथ। नेशनल वाटरवे चार किन के मध्य दोस्तों काकिंडा और पुदुचेरी के मध्य है। और ये दोस्तों किन के मध्य किससे होता हुआ, कौन सी कैनाल से या पर नदी से होता हुआ, ये टोटल एक हज़ार पंचानवे किलोमीटर दूरी तय करता है नेशनल वाटरवे चार है। तो किन के मध्य ये स्ट्रेच है तो कैनाल्स और कालूवेली टैंक के मध्य है, जो कि यहाँ पर हो जाएगा भद्राचलम, यानी जो गोदावरी नदी पर ये स्ट्रेच है भद्राचलम और राजा मुंद्री स्ट्रेच है। साथ ही साथ एक और रिवर है कृष्णा, इनके मध्य जो स्ट्रेच है वो हो जाएगा दोस्तों वजीरबाद और विजयवाड़ा, तो इनके मध्य है गोदावरी और कृष्णा नदी कह सकते हो कवर करता नेशनल वाटरवे चार है, ये ककिंदा और पुदुचेरी का पुदुचेरी के बीच में है। अब देखिए नेशनल वाटरवे फाइव की बात करें तो ये हो जाएगा दोस्तों नेशनल वाटरवे फाइव जिसकी लंबाई 623 किलोमीटर है, ठीक है। इनमें जो नदी का अक्सर आ जाता है वो ब्राह्मणी नदी याद रखिएगा। तो ये कुछ फैला हुआ कि इनके मध्य चलता है, ये आप देख सकते हो। जैसे कि जो आपका नेशनल वाटरवे फाइव है वो ब्राह्मणी नदी है, तो ये किन के मध्य स्ट्रेच है तो तालचर धामरा स्ट्रेच है वो ब्राह्मणी नदी का। और बात करूं ईस्ट कोस्ट कैनाल का तो ये हो जाएगा दोस्तों गेंखाली और चरबतिया स्ट्रेच है, और फिर चारबतिया और धामरा स्ट्रेच है, ये मतई रिवर है इनके मध्य। उसके बाद मंगलगाड़ी और प्रादीप स्ट्रेच है, ये महानदी रिवर डेल्टा कवर करता है। लेंथ इसकी 623 किलोमीटर है नेशनल वाटरवे फाइव की। नेशनल वाटरवे छः की बात करें तो ये असम लखीमपुर से भांगा रिवर है जो बारक इनके मध्य चलता है, लेंथ 121 किलोमीटर। तो रिवर बार्क के बार्क से होता हुआ नेशनल वाटरवे छः है, 121 किलोमीटर लंबाई है। फिर मैं नेक्स्ट बात करूँ life insurance corporation of India यानी एलआईसी, जिसकी स्थापना 1956 में हुई है, ठीक है, एक सितंबर 1956 को। एलआईसी के चेयरपर्सन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एम आर कुमार है, इसका मुख्यालय मुंबई में है। और जो गवर्नमेंट नॉमिनी डायरेक्टर कौन है एलआईसी के, वो दोस्तों श्री पंकज जैन हो जाएंगे।
और मैनेजिंग डायरेक्टर की बात करूं श्री विपिन आनंद, मुकेश कुमार गुप्ता, श्री राजकुमार और सिद्धार्थ मोहंती, ये सभी क्या है, मैनेजिंग डायरेक्टर हैं। और गवर्नमेंट नॉमिनी डायरेक्टर हैं श्री पंकज जैन हैं, चेयरपर्सन एम आर कुमार हैं और ये मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंतर्गत है, पूर्णतः गवर्नमेंट एलआईसी है। एलआईसी भारत की सबसे बड़ी जीवन बीमा कंपनी, जो देश की सबसे बड़ी निवेशक कह सकते हो, इनका इन्वेस्टमेंट है काफ़ी कंपनियों में है। ये पूरी तरह से भारत सरकार के स्वामित्व में है। अगला है आपके मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया है, एमसीआई, जिसकी स्थापना 1933 में हुई है और इसको बाद में डिजोल्व कर दिया गया था, भंग हो गई थी 25 सितंबर 2020 में। हेडक्वार्टर इसका न्यू दिल्ली में है। इसके स्थान पर जब भंग हुई तो इसके स्थान लिया है नेशनल मेडिकल कमीशन ने। तो नेशनल मेडिकल कमीशन जिसकी स्थापना कह सकते हो 25 सितंबर 2020 को ही है। ये इंपॉर्टेंट हो जाता है करंट अफेयर्स की दृष्टि से भी। और नेशनल मेडिकल कमीशन ने किसका स्थान लिया है तो MCI medical council of India, जिसकी स्थापना 1933 में हुई थी। वर्तमान में नेशनल मेडिकल कमीशन के जो चेयरपर्सन है वो डॉक्टर सुरेश चंद्र शर्मा हो जाएंगे, प्रथम भी कह सकते हैं और वर्तमान में भी एनएमसी नेशनल मेडिकल कमीशन के चेयरपर्सन हैं। National council of educational research and training यानी एनसीईआरटी है, इसकी फुल फॉर्म है national council of educational research and training, जिसकी स्थापना 1961 में हुई है। और जो एनसीईआरटी के जॉइंट डायरेक्टर हैं वो दोस्तों कौन है तो डॉक्टर हरुशिकेश सेनापति वर्तमान में जॉइंट डायरेक्टर हैं एनसीईआरटी के। और जो इंचार्ज डायरेक्टर की बात करें तो डॉक्टर श्रीधर श्रीवास्तव हैं। शिक्षा मंत्री कौन है वर्तमान में तो धर्मेंद्र प्रधान हैं। इसका हेडक्वार्टर दोस्तों दिल्ली में है, ये औरबिंदो मार्ग दिल्ली में है एनसीईआरटी का मुख्यालय, जिसकी स्थापना 1961 में हुई थी। NRDC national research development corporation है, स्थापना दोस्तों उन्नीस सौ तिरपन में हुई है, मुख्यालय न्यू दिल्ली में है। चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर हैं वो दोस्तों सुनील कुमार हैं। NRDC national research development corporation स्थापना उन्नीस सौ तिरपन में और वर्तमान में एमडी है वो सुनील कुमार है। प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया यानी भारतीय प्रेस परिषद की स्थापना उन्नीस सौ छियासठ में हुई है, मुख्यालय न्यू दिल्ली में। चेयरमैन काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये, तो हो जाएंगे चंद्रमौली कुमार प्रसाद हैं। तो जस्टिस चंद्रमौली कुमार प्रसाद जो जज रह चुके हैं सुप्रीम कोर्ट के, रिटायर्ड है अभी। उन्नीस सौ छियासठ में प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया की स्थापना, ये वर्तमान में चेयरमैन है। अध्यक्ष जो रहता है प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया का, तो ये अध्यक्ष परिषद का प्रमुख होता है, जिसे राज्यसभा के सभापति, लोकसभा अध्यक्ष और प्रेस परिषद के सदस्यों में चुना गया एक व्यक्ति मिलकर नामजद करते हैं। और जो परिषद है, बात हो रही है यहाँ पर भारतीय प्रेस परिषद की, तो इनके अधिकांश सदस्य हैं वो पत्रकार बिरादरी से होते हैं, लेकिन इनमें से तीन सदस्य विश्वविद्यालय अनुदान आयोग, बार काउंसिल ऑफ इंडिया और साहित्य अकादमी से जुड़े रहते हैं। ये तीन सदस्य इनसे जुड़े रहते हैं और पांच सदस्य हैं राज्यसभा और लोकसभा से नामजद किए जाते हैं। राज्यसभा से दो होते हैं और लोकसभा से तीन, तो टोटल पांच राज्यसभा लोकसभा से।
और तीन सदस्य हैं वो विश्वविद्यालय अनुदान आयोग UGC, bar council of India और साहित्य अकादमी से जुड़े रहते हैं और अधिकांश जो सदस्य हैं वो पत्रकार बिरादरी से भी होते हैं। और जो प्रेस परिषद है ये प्रेस से प्राप्त या प्रेस के विरुद्ध प्राप्त शिकायतों पर विचार करता है। परिषद को सरकार सहित किसी समाचार पत्र, समाचार एजेंसी, संपादक, पत्रकार हैं, इनको चेतावनी दे सकते हैं और इनकी कड़ी निंदा भी कर सकती हैं। प्रेस परिषद है, परिषद के जो निर्णय हैं इनको किसी भी न्यायालय में आप चैलेंज भी नहीं कर सकते। नेक्स्ट दोस्तों जो institute है स्पोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया है, भारतीय खेल प्राधिकरण है जिसकी स्थापना उन्नीस सौ चौरासी में हुई है। हेडक्वार्टर जो भारतीय खेल प्राधिकरण साई यानी स्पोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया का है वो जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम दिल्ली में है। और इसकी तहत जो national sorry sport authority of India में दो प्रमुख institute हैं वो कहाँ पर है, तो एक तो Netaji Subhash national institute of sport है, ये पंजाब में पटियाला के अंतर्गत है। और उसके बाद Lakshmibai national college of physical education है तिरुवनंतपुरम केरला में है। ये दो इंपॉर्टेंट institute है साई की, स्पोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया की। एक तो आपके Netaji Subhash national institute of sport है, काफ़ी बार एग्जाम आता है, रट लीजिएगा। ये कहाँ पर है, पंजाब में है, पटियाला में है। Lakshmibai national college of physical education है तिरुवनंतपुरम केरला में। डायरेक्टर जनरल कौन है वर्तमान में साई के भारतीय खेल प्राधिकरण के, तो संदीप मुकुंद प्रधान है वर्तमान में, डीजी हैं भारतीय खेल प्राधिकरण के। ग्यारह रीजनल सेंटर है स्पोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के टोटल। और जो इलेवेंथ किरण रिजिजू ने जीरकपुर पंजाब में साई का यानी जो स्पोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया की जो ग्यारहवां क्षेत्रीय केंद्र का उद्घाटन है वो उस समय किरण रिजिजू ने किया था। और बात करूँ Netaji Subhash high altitude training centre जो 2010 में स्थापित हुआ, ये कहाँ पर है, तो ये शिमला हिमाचल प्रदेश में। Central board of secondary education यानी सीबीएसई की देख लेते हैं तो सीबीएसई की स्थापना है उन्नीस सौ बासठ में हुई है, तीन नवंबर उन्नीस सौ बासठ को। सीबीएसई का मुख्यालय है नई दिल्ली में और चेयरपर्सन है वो मनोज आहूजा है सीबीएसई के चेयरपर्सन। फिर बात कर लेते हैं animal welfare board of India, NTPC में आ चुका है इससे सवाल, इसकी स्थापना उन्नीस सौ बासठ में हुई, याद रखिएगा। Animal welfare board of India की स्थापना यानी जो उन्नीस सौ बासठ में स्थापना हुई, इसका मुख्यालय कहाँ पर है, तो बल्लभगढ़ हरियाणा में इसका हेडक्वार्टर है। दो हज़ार अठारह से पहले ये एनिमल वेलफेयर बोर्ड का जो हेडक्वार्टर था वो चेन्नई में था और दो हज़ार अठारह के बाद में अभी स्थापना हेडक्वार्टर स्थापित हो गया है बल्लभगढ़ हरियाणा में। और ये दोस्तों जो एक्ट है पशु क्रूरता निवारण अधिनियम उन्नीस सौ साठ के तहत स्थापित है। वर्तमान में एनिमल वेलफेयर बोर्ड के जो Chairman है डॉक्टर ओपी चौधरी हैं। नेशनल कमीशन फॉर माइनॉरिटीज हैं, तो राष्ट्रीय जो अल्पसंख्यक आयोग कह सकते हो, इसकी स्थापना है तो पहला जो राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग है सत्रह मई उन्नीस सौ तिरानवे को स्थापित किया गया था। और स्थापना का एक्ट है ये national commission for minorities act उन्नीस सौ बानवे के तहत सत्रह मई उन्नीस सौ तिरानवे को प्रथम राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग की स्थापना की गई थी। आर्म्ड फोर्स ट्रिब्यूनल है, इसकी स्थापना दोस्तों दो हज़ार नौ में हुई है। आर्म्ड फोर्स ट्रिब्यूनल याद रखिएगा, स्थापना 8 अगस्त 2009 को, और ये आर्म्ड फोर्स ट्रिब्यूनल एक्ट 2007 के तहत स्थापित है, जिसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। वर्तमान में जो चेयरपर्सन है जस्टिस राजेंद्र मेनन है, आर्म्ड फोर्स ट्रिब्यूनल के वर्तमान में चेयरपर्सन। राष्ट्रीय उपभोक्ता विवाद निवारण आयोग है, तो राष्ट्रीय उपभोक्ता विवाद निवारण आयोग की स्थापना 1988 में हुई है। किस किसके अंतर्गत आता है? कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट 1986 के तहत इसे 1988 में स्थापित किया गया है। राष्ट्रीय उपभोक्ता विवाद निवारण आयोग है, जिसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। वर्तमान में अध्यक्ष इनके जस्टिस आर के अग्रवाल हैं, राष्ट्रीय उपभोक्ता विवाद निवारण आयोग की। लॉ कमीशन ऑफ इंडिया है, तो पहला विधि आयोग है, जो लॉ कमीशन यानी विधि आयोग की बात हो रही है, वो 1834 में ब्रिटिश राज युग के दौरान 1833 का जो चार्टर अधिनियम था, इसके द्वारा प्रथम विधि आयोग की स्थापना 1834 में हुई थी, जिसकी अध्यक्षता है वो लॉर्ड मैकाले ने की थी, प्रथम विधि आयोग की अध्यक्षता। और स्वतंत्र भारत का पहला, ये स्वतंत्रता से पहले था, 1833 के चार्टर अधिनियम के तहत 1834 में स्थापित हुआ था पहला विधिक आयोग, लेकिन भारत स्वतंत्र हुआ उसके बाद में जो पहला विधिक आयोग है 1955 में एम सी सेटलवाद की अध्यक्षता में 3 साल के कार्यकाल के लिए स्थापित किया गया था। किनकी अध्यक्षता में और कब हुआ? 1955 में पहला विधिक आयोग जो स्वतंत्रता के बाद हुआ है। अभी जो 21वां लॉ कमीशन है वो 2015 से 2018 तक रहा है, जिनके chairman justice B S Chauhan थे। अभी 22वें की बात हो रही है। नेक्स्ट बात करते हैं नेशनल कमीशन फॉर वुमेन, राष्ट्रीय महिला आयोग की। तो राष्ट्रीय महिला आयोग की स्थापना 1 जनवरी उन्नीस सौ बानवे को ही है। राष्ट्रीय महिला आयोग का जो मुख्यालय है वो नई दिल्ली में है। आयोग की पहली प्रमुख है वो सुश्री जयंती पटनायक थी। वर्तमान चेयरमैन है जो चेयरपर्सन है राष्ट्रीय महिला आयोग की रेखा शर्मा, 7 अगस्त 2018 से। ये याद जरूर रखना है। वर्तमान में राष्ट्रीय महिला आयोग की जो अध्यक्ष कह सकते हो रेखा शर्मा, स्थापना उन्नीस सौ बानवे याद रखिएगा 31 जनवरी को। फिर बात कर लेते हैं नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग है, जिसकी स्थापना 12 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे, सभी को पता होगा। हेडक्वार्टर सरदार पटेल भवन, भवन न्यू दिल्ली में है। इसके अध्यक्ष व सदस्यों का कार्यकाल कितना होता है? नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के जो अध्यक्ष और सदस्यों का कार्यकाल है 3 वर्ष या 70 वर्ष, जो भी पहले पूर्ण हो जाए वो उनका टेन्योर रहेगा। राष्ट्रीय मानव आयोग मानवाधिकार आयोग का गठन है वो किस सिद्धांत के अनुरूप है? पेरिस सिद्धांतों के अनुरूप है। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष जो एच एल दत्तू है थे, तो इन्होंने इस आयोग को दंतविहीन बाघ कहा था। तो दंतविहीन बाघ है वो किन्होंने कहा था राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग को? तो ये एच एल दत्तू ने कहा था। प्रथम chairman justice Ranganath Mishra, justice Ranganath Mishra हैं वो राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन के पहले अध्यक्ष रह चुके हैं। वर्तमान में चेयरपर्सन है दोस्तों जस्टिस अरुण कुमार मिश्रा, याद रखिएगा अरुण कुमार मिश्रा है नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन के वर्तमान में चेयरपर्सन। 2 जून 2021 से काफ़ी अच्छा करंट अफेयर्स बनता है अरुण कुमार मिश्रा। अब नेक्स्ट देख लेते हैं अपन नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल है, काफ़ी बार एनटीपीसी में पूछा हुआ सवाल रिपीट हुआ था। स्थापना से 18 अक्टूबर 2010 को हरित राष्ट्रीय हरित प्राधिकरण अधिनियम 2010 के तहत ही नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल का स्थापना हुई है। वर्तमान में चेयरपर्सन है जो नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल के, वो दोस्तों जस्टिस आदर्श कुमार गोयल हैं। और 18 अक्टूबर 2010 को इस अधिनियम के तहत पर्यावरण से संबंधित कानूनी अधिकार हैं, इनके परिवर्तन हो गया, व्यक्ति और संपत्ति के नुकसान के लिए सहायता है, क्षतिपूर्ति देने या उनसे संबंधित कुछ अन्य मामले हैं तो पर्यावरण संरक्षण और वन तथा अन्य प्राकृतिक संसाधनों के संरक्षण के लिए उनके कोई भी मामले त्वरित निपटारे के लिए राष्ट्रीय हरित अधिकरण ये कार्यरत रहता है। नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल है 2010 में स्थापित हुआ था। अगला देखते हैं अपन national commission for backward class है, तो बैकवर्ड क्लास के लिए जो राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग के लिए इसकी स्थापना वैसे 14 अगस्त उन्नीस सौ तिरानवे को हुई है, लेकिन जो संवैधानिक दर्जा दिया गया है national commission for backward class को, वो एक सौ तेईसवें संविधान संशोधन विधेयक जो बिल आया था 2017 में, फिर ये एक्ट पारित हुआ है 102वें संविधान संशोधन से सवाल आता है तो आप कहेंगे इसमें राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग को संवैधानिक दर्जा दिया गया है 102वें संविधान संशोधन एक्ट 2018 के द्वारा। वर्तमान में जो चेयरमैन हैं किसके, तो national commission for backward class के राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग के वो डॉक्टर भगवान लाल साहनी याद रखिएगा वर्तमान में चेयरपर्सन है, और vice chairperson doctor Lokesh Kumar Prajapati. National commission for SC यानी राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग है, तो जातीय अनुसूचित जाति आयोग है एससी के लिए जो राष्ट्रीय आयोग है, ये किस आर्टिकल में, तो 338 अनुच्छेद 338 में मिलेगा वर्णन। इसकी स्थापना राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग की स्थापना है 19 फरवरी 2004 को की गई है। हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है। वर्तमान में जो छठे कमिश्नर चेयरमैन हैं इस नेशनल कमीशन ऑफ एससी के, वो विजय सांपला वर्तमान में राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग के चेयरमैन याद रखिएगा। और फर्स्ट कमीशन के जो चेयरमैन थे नेशनल कमीशन जो एससी का प्रथम जो कमीशन था उसके चेयरमैन श्री सूरज भान थे 2004 से 2006 तक, क्योंकि 2004 में राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग की स्थापना हुई थी। आर्टिकल 338 में मिलेगा ये, और आर्टिकल 338 बी में है national commission for backward class. Article उसके बाद अपन एसटी का देखते हैं तो आर्टिकल 338 ए में है वो एसटी का है, और एससी का सिर्फ आर्टिकल 338 के अंतर्गत है। और एसटी जो नेशनल कमीशन है एसटी का, इसकी स्थापना भी 19 फरवरी 2004 को ही है। हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है। चेयरमैन आप याद रखिएगा एसटी में तो ये है हर्ष चौहान है, एस एच हर्ष चौहान वर्तमान में नेशनल कमीशन ऑफ एसटी के चेयरमैन है। और विजय सांपला है एससी के, ठीक है, एससी के हैं विजय सांपला। फिर नेक्स्ट देख लेते हैं अपन election commission of India Bharat का जो निर्वाचन आयोग है ये किस आर्टिकल के अंतर्गत है, तो 324 में भारत का जो इलेक्शन कमीशन है वो आर्टिकल 324 में आपको वर्णन मिलेगा। स्थापना 25 जनवरी 1950 को हुई है। मुख्यालय कहाँ पर है, तो न्यू दिल्ली में है। निर्वाचन सदन अशोक रोड न्यू दिल्ली। प्रथम मुख्य चुनाव आयुक्त सुकुमार सेन थे 1950 से उन्नीस के मध्य। और मुख्य चुनाव आयुक्त वर्तमान में कौन है? चीफ इलेक्शन कमीशन कमिश्नर, तो वो है दोस्तों सुशील चंद्र है वर्तमान में चीफ इलेक्शन कमिश्नर। और एक होता है दोस्तों इलेक्शन कमिश्नर, सिर्फ इलेक्शन कमिश्नर, एक होता है चीफ इलेक्शन कमिश्नर। तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर ये मुख्य चुनाव आयुक्त है सुशील चंद्र। बाकी दो व्यक्ति हैं जो इलेक्शन कमिश्नर हैं, यानी चुनाव आयुक्त है राजीव कुमार हैं, एक अनूप चंद्र पांडे जो अभी हाल ही में आठ जून को नियुक्ति मिली है। मुख्य चुनाव आयुक्त और अन्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति कौन करते हैं? राष्ट्रपति। और इनका कार्यकाल छः वर्ष या आयु पैंसठ साल जो भी पहले है वो कार्यकाल रहता है। और ये तो मुख्य चुनाव आयुक्त का कार्यकाल है, और बाकी चुनाव आयुक्त का कार्यकाल छः वर्ष है, पैंसठ के स्थान पर बासठ वर्ष है, यानी तीन साल पहले कह सकते हो चुनाव आयुक्त का कार्यकाल है। मुख्य चुनाव आयुक्त को संसद के द्वारा महाभियोग के जरिए हटाया जा सकता है, तो महाभियोग के जरिए ही मुख्य चुनाव आयुक्त को हटाया जा सकता है, जिस प्रकार राष्ट्रपति को। और यदि आप वीडियो कंटिन्यू देख रहे हैं तो कमेंट करके बताना महाभियोग के द्वारा और किन को हटाया जाता है, राष्ट्रपति हो गए और मुख्य चुनाव आयुक्त इसके अलावा भी हटाया जाता है, वो आप ज़रूर कमेंट करना, ताकि मेरे को पता चल जाए कितने स्टूडेंट है, कैंडिडेट है, कंटिन्यू वीडियो देखते हैं एंड तक। अगला है आपके संघ लोक सेवा आयोग है, यूपीएससी है, यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन है। ये किस आर्टिकल में है? तो अनुच्छेद 315 से 323 के मध्य और संविधान के भाग 14 के अंतर्गत वर्णित है। यूपीएससी की स्थापना दोस्तों 1 अक्टूबर 1926 को हुई थी। वैसे ये 26 जनवरी 1950 में भारत के संविधान के उद्घाटन के साथ ही पहले इसका नाम जो फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन था, इसको संघ लोक सेवा आयोग है, UPSC union public service commission नाम दिया गया, वो 26 जनवरी 1950 को। बाकी स्थापना है वो FPSC federal public service commission के रूप में 1 अक्टूबर 1926 को हुई थी। और यूपीएससी का जो हेडक्वार्टर है वो दोस्तों कहाँ पर है? Dholpur house, Shahjahan road, new Delhi में। कौन सा मंत्रालय है वो रेस्पॉन्सिबल है? तो ministry of personnel public grievance और पेंशन मंत्रालय। Chairman कौन है वर्तमान में यूपीएससी के? ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यूपीएससी के Chairman है प्रदीप कुमार जोशी हैं। और आयोग के जो सदस्य रहते हैं यूपीएससी के राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्त होते हैं। कम से कम आधे सदस्य हैं वो कोई लोक सेवा के सदस्य होने चाहिए, कार्यरत हो या फिर अवकाश प्राप्त हो, जो न्यूनतम दस वर्ष का उनके पास लोक सेवा का एक्सपीरियंस भी हो। और इनका जो टेन्योर रहता है छः वर्ष या फिर सिक्सटी फाइव उम्र है, वर्ष की उम्र जो भी पहले रहती है। अगला आपके फाइनेंस कमीशन 280 आर्टिकल में आपको मिलेगा वित्त आयोग का वर्णन। आर्टिकल 280 बहुत बार एग्जाम में आता है, वित्त आयोग आर्टिकल 280 में वर्णित है। स्थापना 22 नवंबर उन्नीस सौ इक्यावन को हुई है। वित्त आयोग के जो वर्तमान जो पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष है वो एन के सिंह है, 2020 से 25 के मध्य काल है कार्यकाल है इनका। और चौदहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष थे डॉक्टर why we Reddy, प्रथम के के सी नियोगी थे। आर्टिकल 280 में आपको वर्णन मिलता है वित्त आयोग का। अगला है आपकी comptroller and auditor general of India, Bharat के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक कह सकते हो हिंदी में। कौन से आर्टिकल में आपको मिलेगा? सी ए जी, भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक, वो आर्टिकल 148 में वर्णन मिलता है सी ए जी का। अट्ठारह सौ अट्ठावन में स्थापित है ये। और भारत सरकार तथा सभी प्रादेशिक सरकारों के सभी तरह के लेखे और अंकेक्षण करता है ये।
भारत के नियंत्रण और महालेखा परीक्षक की नियुक्ति है वो राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। इनका जो कार्यकाल अवधिकाल रहता है वो छः या फिर सिक्सटी फाइव वर्ष की उम्र रहती है, जो भी पहले हो। वर्तमान में controller and auditor general G C Murmu है आठ अगस्त दो हज़ार बीस से। और फर्स्ट सी ए जी कौन थे तो दोस्तों नरहरि राव थे उन्नीस सौ अड़तालीस से उन्नीस सौ चौवन तक। इनकी सैलरी रहती है वो ढाई लाख रुपए पर मंथ रहती है। तो ये तो C A G controller and auditor general article एक सौ अड़तालीस और अठारह सौ अट्ठावन में स्थापित है और वर्तमान में जी सी मुर्मू याद रखिएगा। अगला देखिएगा महान्यायवादी attorney general of India, Bharat सरकार का कह सकते हो मुख्य कानूनी सलाहकार या फिर आपका सुप्रीम कोर्ट उच्चतम न्यायालय में सरकार का प्रमुख वकील है वो अटॉर्नी जनरल महान्यायवादी होते हैं। आर्टिकल छिहत्तर में इनके पद का वर्णन मिलेगा आपको। स्थापना उन्नीस सौ पचास में हुई थी, अट्ठाईस जनवरी उन्नीस सौ पचास को। इनकी नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। जो व्यक्ति सुप्रीम कोर्ट न्यायाधीश बनने की योग्यता रखते हो ऐसे किसी व्यक्ति को राष्ट्रपति है वो महान्यायवादी के पद पर नियुक्त कर सकते हो। शर्त है कि वो सुप्रीम कोर्ट की जो न्यायाधीश बनने की योग्यता है वो उनके पास होनी चाहिए। संविधान महान्यायवादी को निश्चित पद अवधि प्रदान नहीं करता, ऐसे नहीं फिक्स छः वर्ष सिक्सटी फाइव उम्र ऐसा कुछ नहीं। राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत हैं, यानी मर्जी के अनुसार वो कार्यरत रहते हैं महान्यायवादी। और पंद्रहवें या फिर करंट जो अटॉर्नी जनरल हैं महान्यायवादी हैं वो के के वेणुगोपाल हैं। फर्स्ट जो अटॉर्नी जनरल थे एम सी सेटलवद थे। फिर नेक्स्ट बात करते हैं एडवोकेट जनरल ऑफ स्टेट में जिस प्रकार एडवोकेट जनरल होते हैं और वो आर्टिकल एक सौ पैंसठ में आपको इनका वर्णन मिलेगा। एक दोस्तों सोलिसिटर जनरल रहता है, जैसे कि वर्तमान में भारत के सोलिसिटर जनरल तुषार मेहता हैं। ये देश के दूसरे सबसे बड़े कानूनी अधिकारी जैसे कि सी ए जी हैं, महान्यायवादी हैं, प्रथम कानूनी अधिकारी थे, तो उनकी सहायता के लिए रहते हैं सोलिसिटर जनरल हैं देश के दूसरे सबसे बड़े कानूनी अधिकारी। वह न्यायिक मामलों में अटॉर्नी जनरल की मदद करते हैं। तो अटॉर्नी जनरल हैं वो देश के सबसे बड़े कानूनी अधिकारी होते हैं, प्रथम कह सकते हो। और उसके बाद सॉलिसिटर जनरल का नंबर आता है तो महान्यायवादी प्रथम, और महान्यायवादी की जो सहायता करते हैं अटॉर्नी जनरल की मदद करते हैं वो सॉलिसिटर जनरल करते हैं। फिर है दोस्तों advertising standard council of India है, तो advertising standard council of India की स्थापना उन्नीस सौ पचासी में हुई है, मुख्यालय मुंबई महाराष्ट्र में, और इनके चेयरमैन है वो सुभाष कामत हो जाएंगे। अगला है आपके भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग है, कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। स्थापना 14 अक्टूबर 2003 को प्रतिस्पर्धा आयोग की स्थापना द कंपटीशन एक्ट 2002 के तहत की गई है। उद्देश्य क्या है? स्वच्छ प्रतिस्पर्धा को बढ़ावा देना ताकि बाजार उपभोक्ताओं के हित का साधन बनाया जा सके। चेयरमैन अशोक कुमार गुप्ता हैं, कंपटीशन जो कमीशन है इनके वर्तमान में अध्यक्ष अशोक कुमार गुप्ता, हेडक्वार्टर नई दिल्ली में दो हज़ार तीन में स्थापित हुआ, ये जरूर याद रखना। नेशनल बायोडाइवर्सिटी अथॉरिटी है जिसकी स्थापना एक अक्टूबर 2003 को हुई थी, मुख्यालय चेन्नई में है। Chairperson doctor V B Mathur है। नेशनल बायोडाइवर्सिटी अथॉरिटी स्थापना एक अक्टूबर 2003 को हुई है।
अगला आपके हैं directorate general of civil aviation है, या कह सकते हो डीजीसीए, जो उन्नीस सौ अठहत्तर में स्थापित है पद। वर्तमान में जो डीजीसीए के डायरेक्टर जनरल है वो अरुण कुमार हैं। हेडक्वार्टर आपके सफदरजंग एयरपोर्ट न्यू दिल्ली में है। अरुण कुमार डायरेक्टर जनरल हैं डीजीसीए के। फॉरवर्ड मार्केट कमीशन की बात करें तो स्थापना उन्नीस सौ तिरपन में हुई है। मुख्यालय मुंबई में है फॉरवर्ड मार्केट कमीशन, और ये regulator of commodity future market है। तो कमोडिटी है जैसे कि गोल्ड वगैरह है, सिल्वर है, कॉपर है, जो मेटल्स वगैरह है उसमें ट्रेडिंग होती है। जो फ्यूचर में स्पेशली फ्यूचर और ऑप्शन होता है एफएनओ में। तो फ्यूचर मार्केट में पहले जो रेगुलेटर था, नियामक संस्था कह सकते हो, border market commission, forward market commission था। इसका बाद में विलय हुआ, वो कब हुआ है सेबी में। अभी सेबी ही जो भी शेयर मार्केट या फिर आपकी कम्युनिटी और सिक्योरिटी दोनों केस में सेबी यहाँ पर नियमन करता है। तो 28 सितंबर 2015 को कमोडिटी फ्यूचर्स मार्केट के नियमन को मजबूत बनाने के लिए FMC forward market commission है, इसको सेबी के अंतर्गत मिला दिया गया था, वो 2015 में मिलाया गया था। अगला है आपकी केंद्रीय सूचना आयोग है, यानी सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन। तो सूचना आयोग, केंद्रीय सूचना आयोग की स्थापना जो आपका 12 अक्टूबर 2005 को हुई थी। स्थापना याद रखिएगा 12 अक्टूबर 2005 को। वर्तमान में मुख्य सूचना आयुक्त कौन है दोस्तों? ये है यशवर्धन कुमार सिन्हा है। नवंबर 2020 को ही बने थे। मुख्य सूचना आयुक्त हैं यशवर्धन कुमार सिन्हा है। और मुख्य सूचना आयुक्त और सूचना उपायुक्त की नियुक्ति है वो राष्ट्रपति के द्वारा जो एक कमेटी रहती है, समिति है, उनकी सिफारिश पर की जाती है। तो इस कमेटी में कौन रहते हैं? तो एक तो प्रधानमंत्री जो समिति का अध्यक्ष रहेगा, उसके बाद लोकसभा में विपक्ष का नेता रहता है, और फिर प्रधानमंत्री के द्वारा नाम निर्दिष्ट संघ मंत्रिमंडल का एक मंत्री भी यहाँ पर रहता है, जो समिति रहती है। ये राष्ट्रपति के द्वारा मुख्य सूचना आयुक्त और सूचना उपायुक्त की नियुक्ति के लिए सिफारिश करता है। अगला है आपकी इनकम टैक्स एप्लीट ट्रिब्यूनल है आईटीएटी, जिसकी स्थापना 1941 में स्पेशली स्थापना का ही इसमें आपको याद रखना है। नीति आयोग काफ़ी इंपॉर्टेंट है, स्थापना 1 जनवरी 2015 को ही है और ये गठन हो गया। बाकी 13 अगस्त 2014 को योजना आयोग खत्म हुआ था और इसकी जगह रिप्लेस किया है नीति आयोग ने। तो नीति आयोग से पहले कौन सा आयोग था? योजना आयोग था, जो कि डिजॉल्व हो गया था 13 अगस्त 2014 को। नीति की फुल फॉर्म से सवाल आता है, national institution for transforming India है। योजना आयोग की स्थापना दोस्तों 15 मार्च 1950 को हुई थी, जिसके स्थान पर अब नीति आयोग का गठन 1 जनवरी 2015 को हुआ है। तो योजना आयोग था पहले 15 मार्च 1950 को गठित है। नीति आयोग की बात करें तो वर्तमान में इनके जो चेयरपर्सन है या फिर चेयरपर्सन के केस में जो पीएम रहते हैं, जैसे कि नरेंद्र मोदी हैं अभी, और राजीव कुमार है वाइस चेयरपर्सन। नीति आयोग के सीईओ है वो अमिताभ कांत है, जो सेकंड सीईओ हैं, और फर्स्ट सीईओ थे नीति आयोग के वो दोस्तों सिंधु श्री खुल्लर थे, और फर्स्ट वाइस चेयरमैन थे जो नीति आयोग के अरविंद पनगड़िया थे, जिस प्रकार अभी वर्तमान में राजीव कुमार हैं।
नेक्स्ट आपके हैं सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन, केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो। तो ये सीबीआई की बात हो रही है। सीबीआई भारत सरकार की प्रमुख जांच एजेंसी है। स्थापना उन्नीस में हुई है, तब उसका स्पेशल पुलिस establishment के रूप में नाम था। तो एसपीई यानी स्पेशल पुलिस establishment के रूप में उन्नीस में सीबीआई की स्थापना है, जो प्रमुख जांच एजेंसी जिसका मुख्यालय न्यू दिल्ली में है। ये इंपॉर्टेंट है। वर्तमान में डायरेक्टर जनरल कौन है सीबीआई के? तो सुबोध कुमार जायसवाल बने थे मई 2020 को। और इसमें एक स्पेशल डायरेक्टर भी रहते हैं, तो special director of the central bureau of investigation में प्रवीण सिन्हा जून 2021 को बने। काफ़ी अच्छा करंट अफेयर्स बनता है यहाँ से। Special director of the CBI Praveen Sinha. इसका मोटो क्या है सीबीआई का? इंडस्ट्री इम्पार्शलिटी और इंटीग्रिटी इसका उद्देश्य या फिर मोटो हो जाएगा। भारत के लिए सीबीआई ही इंटरपोल की आधिकारिक इकाई है, जो इंटरनेशनल पुलिस है, आपराधिक पुलिस है इंटरनेशनल वाली, इसके लिए भारत की जो सीबीआई है वो आधिकारिक यूनिट कह सकते हो, जांच के लिए जो सहायता करती है। सेंट्रल विजिलेंस कमीशन है, केंद्रीय सतर्कता आयोग है, तो इसकी स्थापना हुई है ग्यारह फरवरी उन्नीस सौ चौंसठ को केंद्रीय सतर्कता आयोग की स्थापना। श्री के संथानम समिति की अध्यक्षता में भ्रष्टाचार निवारण समिति की सिफारिश पर, तो ये श्री के संथानम जो इनकी अध्यक्षता में एक समिति थी भ्रष्टाचार निवारण समिति, इनकी अध्यक्षता में इसी समिति के आधार पर सिफारिश पर केंद्रीय सतर्कता आयोग का गठन हुआ था उन्नीस सौ चौंसठ में। और ये कार्य क्या रहता है? सरकार के विभिन्न विभाग के अधिकारी और कर्मचारी से संबंधित भ्रष्टाचार नियंत्रण की सर्वोच्च संस्था कह सकते हो केंद्रीय सतर्कता आयोग है। तो केंद्रीय सतर्कता आयोग विधेयक है संसद के दोनों सदन के द्वारा वर्ष दो हज़ार तीन में पारित हुआ था, जिसे राष्ट्रपति ने 11 सितंबर 2003 को स्वीकृति दी। तो ये तो हो गया केंद्रीय सतर्कता आयोग जो एक्ट बना है 2003 को स्वीकृति मिली है, वैसे स्थापना उन्नीस सौ चौंसठ को हुई थी। इसमें एक केंद्रीय सतर्कता आयुक्त होता है जो अध्यक्ष रहता है और दो अन्य सतर्कता आयुक्त हैं सदस्य जो दो से अधिक नहीं हो सकते। इसमें कार्यकाल इनका चार वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु जो भी पहले वो रहता है। श्री नुतूर श्रीनिवास राव हैं, भारत के पहले मुख्य सतर्कता आयुक्त बने गए थे। वर्तमान में केंद्रीय सतर्कता आयुक्त हैं सुरेश एन पटेल, याद रखिएगा जून 2021 से बने हैं वर्तमान केंद्रीय सतर्कता आयुक्त। लोकपाल देख लेते हैं। लोकपाल और लोकायुक्त जो अधिनियम है 2013 के द्वारा केंद्र के लिए ये लोकपाल और राज्यों के लिए लोकायुक्त संस्था की व्यवस्था हुई है। तो केंद्र के लिए लोकपाल, राज्यों के लिए लोकायुक्त हैं। ये संस्थाएं बिना किसी संवैधानिक दर्जे वाली वैधानिक निकाय हैं जो उच्च सरकारी पदों पर आसीन व्यक्तियों के द्वारा किए जा रहे भ्रष्टाचार की शिकायतें सुनने और उन पर कार्रवाई करने हेतु लोकपाल पद का सर्जन किया गया है। और वर्तमान में या फिर फर्स्ट लोकपाल है जो भारत के पिनाकी चंद्र घोष हैं, 19 मार्च 2019 को बने थे। लोकपाल और लोकायुक्त में अभी एक संशोधन विधेयक भी रहा है, वो 2016 का था। अंतिम है राष्ट्रीय विकास परिषद, नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ बावन में हुई है। 6 अगस्त को अध्यक्ष होते हैं वो प्रधानमंत्री होते हैं। तो इस प्रकार आप देख सकते हो टोटल 66 प्लस जो प्रमुख संगठन कह सकते हो, जो स्पेशली गवर्नमेंट के हैं या फिर इंस्टीट्यूशन है, बोर्ड है, तो इनसे संबंधित एग्जाम में अक्सर इस प्रकार सवाल पूछ लिए जाते हैं। आई होप आपको काफ़ी यहाँ पर वीडियो इंटरेस्टिंग लगा है, एग्जाम में ज़रूर आपकी हेल्प करेगा। इसकी PDF फाइल के लिए हमारा टेलीग्राम चैनल ज़रूर ज्वाइन कर लेना, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। बाकी आप Top trending GK dot in website है वो भी विजिट कर सकते हो प्रीवियस ईयर के जो पेपर NTPC वगैरह को डाउनलोड करने के लिए। धन्यवाद।